तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नीतीश कुमार और स्वागत है फिर से एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपके घर पे भी मीटर का कनेक्शन लगा है लेकिन दोस्तों अगर आपका मीटर ख़राब हो गया है या शॉर्ट सर्किट की वजह से आपका मीटर जल गया है या दोस्तों रीडिंग नहीं दिख रहा है या कांच टूट गया आपके मीटर का या दोस्तों आपके मीटर में अधिक बिजली खपत हो रहा है, तो दोस्तों किस प्रकार से आप अपने मीटर को चेंज करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। दोस्तों इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आपको अपना मीटर को चेंज कराना है। अगर किसी भी प्रकार का अगर आपके मीटर में प्रॉब्लम आ जाता है तो अगर आपके भी मीटर में किसी भी प्रकार का गड़बड़ी है, समस्या है और आप अपने मीटर को चेंज करवाना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को आप बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों meter change कराने का एक रुपये भी चार्ज नहीं लगेगा और नया मीटर को आपके घर पर लगा के जाएगा बिल्कुल फ्री में। दोस्तों अगर आप भी अपना मीटर को लगवाना चाहते हैं तो दोस्तों चलो वीडियो स्टार्ट कर ही लेते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह इस बार भी आप सभी दोस्तों से एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑल पे प्रेस कर दे, जिससे हम यूं ही नया नया वीडियो अपलोड करते रहते हैं तो सबसे पहले आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन मिल सके। क्योंकि दोस्तों हर भाई तो वीडियो देख लेते हैं लेकिन भाई वैसे ही चले जाते हैं। और दोस्तों मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने का एक रुपये भी नहीं लगता है। तो चलो वीडियो स्टार्ट कर ही लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको लैपटॉप या अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। जैसा कि मैंने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको N B P D C L आपको टाइप करके सर्च पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे जो आपको फर्स्ट साइड दिख रहा है इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कुछ सेकेंड वेट करना है जब तक ये पेज लोडिंग ले रहा है। पेज लोडिंग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार से होम पेज आपको शो होने लग जाते हैं और जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे North Bihar power distribution company limited का यहाँ पे ऑफिशियल साइट ओपन हो गया है। और दोस्तों ध्यान रहे इस बात का कि अगर आप साउथ बिहार से बिलोंग करते हैं तो दोस्तों आपको साउथ बिहार के ऑफिशियल साइट पे विजिट करना है। और दोस्तों मैं आज की इस वीडियो में नॉर्थ बिहार का ऑनलाइन आवेदन करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं नॉर्थ बिहार से बिलोंग करता हूँ तो आप अपने हिसाब से देख लेंगे कि आप साउथ बिहार से बिलोंग करते हैं या नॉर्थ बिहार से। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने वेबसाइट पे विजिट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है कुछ इस प्रकार से। और जैसा कि मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन दिखेंगे ऑनलाइन कंप्लेन का। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है कुछ इस प्रकार से और यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन दिखने लग जाएंगे, कंप्लेन रजिस्ट्रेशन का और दोस्तों सेकंड नंबर पे आपको दिखेंगे कंप्लेन एसआर स्टेटस का। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको कंप्लेन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, तभी दोस्तों आपके घर पे मीटर खराब हो चुका है या शॉर्ट सर्किट की वजह से आपका मीटर जल गया है या किसी भी प्रकार का समस्या आपके मीटर में आ रहा है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तभी जाके आपके घर पे नया मीटर लगा के जाएगा बिल्कुल फ्री में। तो सबसे पहले यहाँ पे कंप्लेन रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है और आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है जब तक हम वेट करते हैं। नया पेज ओपन होने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने दिखने लग जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे मैं आपको इस फॉर्म को जूम करके मैं आपको दिखाते चलता हूँ।
और मैं एक एक स्टेप को जो बता रहा हूँ इसे आप फॉलो करते जाइए और ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और वीडियो को आप थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा। सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन डेट दिखा दिया जाता है जो आज का डेट होगा। और यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना सीए नंबर को टाइप कर देना है। कितने भाई को सीए नंबर पता नहीं होता, सीए नंबर का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों सीए नंबर का मतलब होता है कंज्यूमर नंबर और इंग्लिश में दोस्तों यहाँ पे सीए नंबर लिखा रहता है। अगर दोस्तों आप अपने बिजली बिल के रिसीविंग में देखेंगे तो दोस्तों वहाँ पे अगर आपका रिसीविंग हिंदी में है तो दोस्तों वहाँ पे आपको उपभोक्ता संख्या लिखा रहेगा, वो नंबर को यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल एक डमी नंबर को टाइप कर लेता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने सीए नंबर को टाइप कर दिया। इसी प्रकार से आपको अपने सीए नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे गेट डिटेल्स पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आएगा, यहाँ पे ओके पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सीए नंबर से आपको सेकंड वाले नंबर में आपका कंज्यूमर नंबर में आ जाएगा, आपका जो भी आपने डिटेल को फिल किया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कंप्लेन नेम में किसका नाम को फिलअप करना है, जिसके नाम पे इलेक्ट्रिसिटी मीटर रजिस्टर है दोस्तों उसका नाम यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो, या दोस्तों जो इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं वो यहाँ पे अपना नाम को भी टाइप कर सकते हैं, किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है। जरूरी नहीं है कि जो आपके meter में मोबाइल नंबर रजिस्टर है वही मोबाइल नंबर को यहाँ पे हम टाइप करें, यहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई भी चालू मोबाइल नंबर को टाइप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डिवीजन आ जाता है, तो यहाँ पे सिलेक्ट पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको अपना डिवीजन को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अपना डिवीजन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको सब डिवीजन को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे लोडिंग ले रहा है तो आपको कुछ सेकेंड वेट कर लेना है। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको सब डिवीजन पे आपको क्लिक कर देना है कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे आपको अपना सब डिवीजन को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने अपना सब डिवीजन को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे सेक्शन का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे आपको अपना सेक्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों मैं अपना सेक्शन को भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस का ऑप्शन आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको address one, address two, address three करके आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको तीनों कॉलम में आपको पूरा अपना फुल एड्रेस को टाइप कर देना है, जो भी आपके बिजली बिल में पता होगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों बिजली बिल पता टाइप करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको कंप्लेन कैटेगरी को आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। सबसे पहले सिलेक्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मीटर रिलेटेड को आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको कंप्लेन सब कैटेगरी का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपने meter से रिलेटेड समस्या को बताना है कि यहाँ पे आपका meter खराब हो गया है या शॉर्ट सर्किट के वजह से आपका मीटर जल गया है या रीडिंग नहीं दिख रहा है या कांच टूट गया है या अधिक खपत हो रहा है आपके meter में। तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारा आपको देखने के लिए मिल जाते हैं सब कैटेगरी में। तो दोस्तों आपके meter से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों यहाँ पे मैं दो तीन आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आते हैं, जैसे कि सबसे ज़्यादा यहाँ पे तो आ रहा है अगर आपका meter का कांच टूट गया है तो दोस्तों यहाँ पे ग्लास ब्रोकन को आपको सिलेक्ट कर लेना है।
अगर दोस्तों आपका सबसे ज़्यादा meter में बिजली ज़्यादा खपत हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पे हाई कंसुपेशन कंप्लेन पे आपको टिक लगा देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारा ऐसा भी कैटेगरी है जो कि आपको नहीं पता होगा, तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूँ जो सबसे ज़्यादा यूज़ में लिए जाते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर आपका मीटर ख़राब हो गया है तो दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है कुछ इस प्रकार से, और यहाँ पे दोस्तों आपको मिल जाएगा। अगर आपका मीटर खराब हो चुका है तो दोस्तों यहाँ पे आपको मीटर डिफेक्टिव को आपको सिलेक्ट कर देना है। या दोस्तों अगर आपका मीटर जल गया है शॉर्ट सर्किट की वजह से तो दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले फॉल्टी का ऑप्शन आ रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको टिक लगा देना है कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पे दोस्तों कंप्लेन डिटेल्स में आपको जो भी meter से रिलेटेड जो भी आपको समस्या आ रहा है यहाँ पे आपको इंग्लिश में टाइप कर देना है, या दोस्तों आप हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं। और ध्यान रहे दोस्तों यहाँ पे जितना शॉर्ट लिखेंगे उतना ज़्यादा ही बेनिफिट आपको मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता ही होगा कि जितना लंबा लिखेंगे दोस्तों उतना पढ़ने कोई नहीं जाता है। तो ज़्यादा कोशिश इसी बात का करें कि यहाँ पे आप जितना शॉर्ट हो सके उतना शॉर्ट में लिखिए। तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आपको हिंदी में टाइप करके दिखा देता हूँ आपको क्या लिखना है और कितने वर्ड में लिखना है और किस तरीके से लिखना है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको टाइप कर देना है। प्रिय महोदय, मेरा बिजली मीटर खराब यानी जल गया है, कृपया बदलने का कष्ट करें। कुछ इस प्रकार से आपको टाइप कर देना है, या दोस्तों आपको meter में जो भी प्रॉब्लम आ रहा है वो आप अपने हिसाब से टाइप कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपको कैप्चर शो हो रहा है इस वाले बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे हमारे सामने ये कैप्चर आ रहा है, चलिए मैं इस कैप्चर को टाइप कर देता हूँ। और जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो कैप्चर शो हो रहा था इस वाले बॉक्स में मैंने टाइप कर दिया। इसी प्रकार से आपको भी टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट वाला ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कुछ सेकेंड वेट करना है जब तक ये पेज लोडिंग ले रहा है। और जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन पे यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से आपको मिल जाएगा, your complaint request has been registered successfully, your complaint number, यहाँ पे आपका कंप्लेन नंबर शो होने लग जाएगा। और दोस्तों इस कंप्लेन नंबर का आप एक स्क्रीनशॉट ले ले, या दोस्तों आप अपने किसी भी कॉपी में लिख ले, क्योंकि दोस्तों आगे यही काम में आपको आने वाला है। किसी प्रकार का स्टेटस आप अपने meter से रिलेटेड चेक करना चाहते हैं, इसका स्टेटस देखना चाहते हैं कि अभी आपका स्टेटस कहाँ तक पहुँचा है, तो दोस्तों इसी कंप्लेन नंबर की मदद से आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले ले। तो दोस्तों ये तो रहा कंप्लेन किस प्रकार से रजिस्टर करते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि दोस्तों अगर आपने कंप्लेन रजिस्टर कर लिया है और दोस्तों आप अपना कंप्लेन का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो किस प्रकार से आप अपना कंप्लेन का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इसी साइड में आपको चले आना है और यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे फिर से आपको चले जाना है ऑनलाइन कंप्लेन वाले सेक्शन में और यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे देखने के लिए मिलेंगे कंप्लेन एसआर स्टेटस का। तो सबसे पहले आपको सेकंड नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आ जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना कंप्लेन यानी एसआर नंबर को टाइप कर देना है। जो अभी आपने कंप्लेन नंबर आपको जो दिया गया था उस कंप्लेन नंबर को यहाँ पे आपको टाइप कर देना है और जो कैप्चर यहाँ पे शो रहा है इस वाले बॉक्स में टाइप कर देना है।
और यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना कंप्लेन नंबर को टाइप कर देता हूँ और जो कैप्चा शो रहा है इस वाले बॉक्स में टाइप कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप अपना कंप्लेन आईडी और यहाँ पे जो कैप्चा शो रहा था टाइप कर देंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्लाइड करना है कुछ इस प्रकार से और यहाँ पे आपको कंप्लेन नंबर मिल जाएगा और यहाँ पे आपको डेट मिल जाएगा और यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पे आपको कैटेगरी देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे जैसा कि देख सकते हो स्टेटस में आपका देख सकते हो वर्क इन प्रोग्रेस, यानी कि आपका स्टेटस अभी वर्क पे है। और यहाँ पे देख सकते हो कंटेंट ऑफिस दिया गया है, कहाँ पे आपका ऑफिस है और यहाँ पे आप अपना फीडबैक को भी शेयर कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे आप अपना कंप्लेन रजिस्टर करवाने के बाद आपका metre change नहीं हो जाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको दो प्रोसेस को और फॉलो करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ, तभी जाके दोस्तों आपका metre change होगा और तभी जाके नया मीटर आपके घर तक लगा के जाएगा बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों वो दो प्रक्रिया कौन सा है चलिए जान लेते हैं। अगर दोस्तों आप अपने मीटर से रिलेटेड कंप्लेन को दर्ज कर दिए हैं और दोस्तों अगर आपका कंप्लेन एक महीने के अंदर में सुनवाई नहीं लेता है तो दोस्तों आप रिटर्न फिर से एक कंप्लेन दर्ज कर दे। अगर दोस्तों आप सेकंड भी कंप्लेन दर्ज कर देंगे उसके बाद दोस्तों फिर से उस कंप्लेन से भी आपको कुछ फ़ायदा नहीं मिलता है और वो भी कंप्लेन वर्क में ही रहता है और किसी प्रकार का सुनवाई नहीं लेता है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ और आपके अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने के लिए मिल जाएंगे टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे उन्नीस बारह करके नंबर शो हो रहा है। तो दोस्तों इस नंबर पे आपको कॉल करना है और यहाँ से दोस्तों आपको एक कंप्लेन दर्ज करवा देना है। उसके बाद दोस्तों एक महीने के अंदर अंदर में ही आपका जो भी मीटर खराब हो गया किसी भी प्रकार के समस्या के कारण, दोस्तों आपका मीटर बिल्कुल फ्री में रिप्लेसमेंट कर दिया जाएगा और आपके घर पे एक नया मीटर को लगाकर चला जाएगा कर्मचारी। और दोस्तों आपसे एक रुपये भी चार्ज में नहीं लेगा, इस बात का आप ध्यान रखिए। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आप सभी दोस्तों के लिए काफ़ी यूजफुल रहे होंगे। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और इसी प्रकार का लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑल पे प्रेस कर दे।